कहते हैं अंधा घोड़ा बहिर सवार, दे परमेश्वर ढूंढनहार। चीन को इस वक्त कुछ वैसा ही लग रहा होगा। Pakistan में चीन के ऊपर सबसे बड़ा हमला, कमर ही तोड़ दी चीन की और कर दिया है बड़ा ऐलान। जानेंगे छह के छह उड़ा दिए हैं। जहां एक तरफ China बौखलाया हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ बिलावल इसके खिलाफ अब उसकी जनता ही भड़क गई है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। वैसे बात करें बिलावल के भारत आने की, तो भारत ने भी ये साफ कर दिया कि बिलावल भुट्टो को न्योता दिया गया था सिर्फ इसलिए क्योंकि वो एससीओ का हिस्सा है, Pakistan एससीओ का हिस्सा है और Pakistan के नाते उसका विदेश मंत्री को न्योता देना एक संगठन के नियमों के अनुसार होना चाहिए था, इसलिए भारत ने दिया है। जिस तरीके से सारे सदस्य देशों को बुलाया है वैसे ही Pakistan को बुलाया है। आना न आना Pakistan के ऊपर है, लेकिन भारत में आकर मीटिंग अटेंड करना भारत के तरीके पर, ये तो भारत ने पिछली बार ही साफ कर दिया था। दरअसल जब पिछली बार एक डेलीगेशन एससीओ की मीटिंग में आया था Pakistan की तरफ से, तो आदत से मजबूर Pakistan ने नया अपना एक अलग ही किस्म का मैप दिखलाना शुरू किया था और जाहिर सी बात है जिसमें जम्मू कश्मीर को दिखाएंगे अपना और भी कुछ प्रांतों को जोड़ लेंगे। तो इस मैप को देखकर भारत की तरफ से सीधे कहा गया कि ये मैप हटा दो वरना एंट्री नहीं मिलेगी, लेकिन वो मैप हटाने को तैयार नहीं हुए तो भारत ने बाहर का रास्ता दिखला दिया। इसके बाद उम्मीद की जा रही थी कि Pakistan से नहीं आएगा कोई भी डेलीगेशन, लेकिन ये देखने को मिला कि Pakistan के विदेश मंत्री के बारे में ऐलान किया वहां की प्रवक्ता बलोच ने। बलोच ने कहा गुरुवार को कि हाँ बिल्कुल आएंगे। इससे पहले जब एक सवाल के जवाब में बिलावल ने कहा था कि अभी तक तय नहीं हुआ है कि मैं जाऊंगा कि नहीं जाऊंगा, लेकिन अब उसकी प्रवक्ता ये कह रही है कि जाएगा। अब जाने का मतलब है कि यहाँ पर क्या कोई द्विपक्षीय बैठक होगी? तो आपको बता दें दोनों देशों के बीच कोई भी द्विपक्षीय बैठक होने की संभावना नहीं जताई जा रही है। ये तो भारत की मजबूरी है कि भारत एससीओ को होस्ट कर रहा है और एक होस्ट के नाते एससीओ के जितने मेंबर हैं उनको निमंत्रण भेजना है, वो भी ऐसे समय में जब एक तरफ बिलावल भुट्टो आ रहा है और दूसरी तरफ भारतीय सेना पर हमला हुआ है, और ये बात एकदम से भूली नहीं जा सकती है। पर आपको बता दें बिलावल भुट्टो का विरोध अब उसकी जनता और उसके पार्टी के लोग भी करने लगे हैं। यहाँ तक कि विपक्षी दल भी अब कह रहे हैं कि बिलावल भुट्टो को भारत नहीं जाना चाहिए। आपको बता दें तहरीक इंसाफ का ये बड़ा नेता है यानी कि फवाद चौधरी, इसने अब एक नया रायता फैलाया है। इसने ये कहा है कि बिलावल को भारत नहीं जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि भारत की यात्रा कश्मीरियों के बलिदान का अपमान है। कैसे समय में तुम भारत जा रहे हो?
जब दोनों देशों के बीच बातचीत पूरी तरीके से बंद है। ऐसे समय में तुम भारत जा रहे हो जब जम्मू कश्मीर के पास विशेष राज्य का दर्जा भी नहीं है। ये तो तुमने धोखा दे दिया। इस तरीके से जनता को धोखा नहीं देना चाहिए। बराबरी के आधार पर संबंध बनते हैं, बड़े छोटे के आधार पर थोड़ी बनते हैं। वैसे आपको बता दें, बिलावल को यहाँ आने में अभी थोड़ा वक्त है। 4 से 5 मई 2023 को ये बैठक में आएगा और आने से पहले ही उसके अपने देश में ही उसका विरोध होने लगा है। पर करे तो क्या करे, Pakistan को इस वक्त सबने छोड़ दिया है। अब एकमात्र उम्मीद Pakistan को भारत से दिख रही है। भारत से व्यापार करके सस्ते में चीज़ों को लेना चाह रहा है। दवाइयाँ भी खत्म हो रहे हैं, अनाज भी खत्म हो रहा है। ऐसे में कहा जा रहा है कि बिलावल भुट्टो ये कदम बढ़ाकर अब अगला कदम बढ़ाएगा कि व्यापार दोनों देश शुरू कर दें। पर जिस तरीके से भारतीय सेना पर हमला हुआ है, इसके बाद लगता तो नहीं है ये सब कुछ होगा, बल्कि इसके अलग कुछ अलग सा बड़ा सा रिप्लाई मिल जाए Pakistan को तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ ये देश किसी का भी नहीं है, अपने आयरन बिरादर China का भी नहीं है। ये चीज देखने को मिल रही है। ये जो इलाका देख रहे हैं ना, ये बलूचिस्तान का इलाका है और बलूचिस्तान के इलाके में यहाँ हर इंसान बहुत गरीबी में समय गुजारता है। वैसे देखेंगे तो ये इतना ज़्यादा क्षेत्र खनिजों वाला है कि इसका आप अंदाज़ा ऐसे लगाइए कि एक तो Pakistan का सबसे बड़ा प्रांत है ये, जो सीपेक के अंतर्गत आ रहा है और यहाँ चाइनीज कंपनियाँ खूब माल ढो रही हैं। 2021 में यहाँ से चाइनीज कंपनियों ने सोना, चांदी और कॉपर निकाला था। सोना, चांदी, कॉपर करीब 75 मिलियन डॉलर का था और वो भी 2021 में कैसा समय था जब महामारी फैला था। महामारी फैलने के बावजूद यहाँ से 75 मिलियन के खनिज पदार्थ निकाले गए थे। आप समझ सकते हैं कि China को इससे कितना ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा था। Pakistan और चीन ने एक डील साइन किया था, 350 मिलियन डॉलर का ये डील था और 10 सालों के लिए यहाँ के माइंस को लीज पर लिया था। लीज पर लेने वाली कंपनी थी metallurgical corporation of China limited MCC। और इस एग्रीमेंट के तहत 50% जो भी आमदनी होती इस माइन का वो जाती एमसीसी को और 48% जाती Pakistan को। 2% ही मात्र बलूचिस्तान के प्रांतीय गवर्नमेंट को मिलती। ये आंकड़ा क्या सही है? जिसका खजाना है उसे मात्र 2%, 50% China को और 48 प्रतिशत Pakistan को। और ये लीज बढ़ाया गया, ये लीज बढ़ाकर 15 साल का कर दिया गया और Pakistan का शेयर भी बढ़ाया गया। अब यहाँ के लोगों से अगर आप बात करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर अभी भी लोग जैसे मध्यकालीन समय में रहते थे ना, उसी तरीके से रह रहे हैं। बलूचिस्तान का अपना इतिहास कभी पढ़ने का मौका मिले तो जानिएगा, इसका बहुत अच्छा और बहुत बड़ा इतिहास है। जो बलूच समुदाय है, इनकी एक अलग संस्कृति हुआ करती थी और वो संस्कृति अब धीरे-धीरे ख़त्म हो चुकी है। Pakistan ने धीरे-धीरे ख़त्म कर दिया है। अब यहाँ पर विद्रोह में उतरना तो जाहिर सी बात है, इस तरीके की नाइंसाफ़ी दिखेगी बलूच लोगों को तो वो तो विद्रोह में उतरेंगे ही। इन्होंने हाल फिलहाल में China को वार्निंग देनी शुरू कर दी, लेकिन जहां इतना सारा पैसा दिख रहा हो वहां वार्निंग का क्या असर पड़ेगा China के ऊपर। China ने वार्निंग इग्नोर करते हुए यहाँ पर काम करना शुरू कर दिया। हालांकि कई चीनियों को निशाना भी बनाया गया, पर अब सबसे पहले बलूचिस्तान के प्रांत में बलूच विद्रोहियों ने एक एक करके उड़ाना शुरू कर दिया है China के मोबाइल टावर। बीएलए ने कुल छह टावर उड़ा दिए हैं और कहा जा रहा है कि बीएलए अब China के जितने संसाधन हैं उस पर भी एक्शन लेने वाली है, तो वहीं चाइनीज लोगों पर भी। फर्स्ट पोस्ट की ये रिपोर्ट जिसमें सीपेक को एक बहुत बड़ा धक्का लगा है, जिस तरीके से चाइनीज मोबाइल टावर को यहाँ पर बर्बाद किया जा रहा है बीएलए ग्रुप के द्वारा। China चाहे लाख कोशिश कर ले, लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि बलूचिस्तान या सीपेक को वो आगे बढ़ा पाएगा। वैसे आपको क्या लग रहा है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।